नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों, जैसा कि आप सभी थंबनेल देखकर जान ही गए होंगे कि इस वीडियो में मैं डिस्कशन करने वाला हूँ रिवीजन के बारे में, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे मेरे भाई ऐसे हैं जो मेरी तरह अभी फ्रेशर ही हैं और कोर्स कंप्लीट करने में उनका इतना ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाता है कि वो रिवीजन करने का उनको टाइम ही नहीं मिल पाता। चाहे रीजनिंग हुआ, चाहे Maths हुआ, चाहे इंग्लिश, चाहे जीएस, इसका सिलेबस ही इतना वास्ट है SSC का कि इसको हम दिन भर केवल सिलेबस ही कंप्लीट करते रह जाते हैं और रिवीजन का टाइम मिलता ही नहीं है। तो होता क्या है, जैसे कि हमने परसेंटेज का टॉपिक पढ़ा, परसेंटेज का कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ लिया, उस टाइम पे हम क्वेश्चंस भी लगा रहे हैं, क्वेश्चंस भी लग जा रहे हैं। लेकिन दोस्तों जैसे ही हम आगे बढ़ते हैं, प्रॉफिट लॉस पढ़ते हैं, उसके बाद सी I S I पढ़ते हैं, फिर हमको परसेंटेज कॉन्सेप्ट भूल जाते हैं, उसके फार्मूलाज यानी कॉन्सेप्ट जो उसमें यूज होते हैं वो हमको याद ही नहीं रहते। तो दोस्तों ये सबसे बड़ा डाउट बनता है कि हम अपने टॉपिक को कैसे रिवाइज करें, कैसे लंबे समय तक रिवाइज रखें ताकि हमको आगे जाकर जो भी हम टॉपिक पढ़ें वो तो आए ही, साथ ही साथ जो हम पीछे पढ़े हैं वो भी हमारे दिमाग में बना रहे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपसे कंप्लीट डिस्कशन करूंगा कि कैसे मैं रिवाइज करता हूं और कैसे रिवाइज आपको करना चाहिए ताकि कॉन्सेप्ट जो आप पीछे पढ़े आपके दिमाग में बना रहे और काफ़ी लंबे टर्म तक हमारे दिमाग में चलता रहे। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप सभी अभी फ्रेशर हैं तो सबसे पहले आपका तो कोर्स कंप्लीट होना चाहिए। दोस्तों देखिए कोर्स को हमको देखिए बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनके दिमाग में रहता है हम कितना जल्दी कोर्स कंप्लीट कर लें। दोस्तों कोर्स तो जल्दी हमको कंप्लीट करना ही है। अगर आप लोग ऑनलाइन पढ़ रहे हैं तो आप जान रहे हैं कि अगर आपने बीओडी बैच लिया तो अपने हिसाब से आप पढ़ते हैं, एक दिन में एक वीडियो दो वीडियो देखकर आप अपना कोर्स कंप्लीट करते हैं। लेकिन जो भाई ऑफलाइन कोर्स किए रहते हैं वो कहीं ना कहीं कोचिंग के हिसाब से चलते हैं, जितना दिन भर में पढ़ाया जाता है उतना ही। तो उनके लिए रिवाइज करना क्योंकि बहुत आसान होता है, क्योंकि वो पर डे के कंटेंट पे काम करते जाते हैं, पर डे जितना पढ़ाया गया कोचिंग में उतना किए, फिर आकर शाम को रिवाइज करने का उनको मौका मिल जाता है। लेकिन दोस्तों जो ऑनलाइन लिए रहते हैं वो उनके दिमाग में काफ़ी तेज ये चलता है कि हम कितना जल्दी कोर्स कंप्लीट करें और दिन भर में एक वीडियो दो वीडियो तीन तीन वीडियो देखते हैं, जिससे कोर्स कंप्लीट करने में ही टाइम रह जाता है, बाकी पूरा दिन बीत जाता है और रिवाइज करने का टाइम नहीं मिलता है। तो दोस्तों देखिए कोर्स तो जल्दी कंप्लीट करना है, लेकिन हमको साथ साथ ये भी देखना है कि हमारा रिवीजन भी होता रहे। हम जैसे मान लीजिए परसेंटेज का कॉन्सेप्ट पढ़ चुके हैं, प्रॉफिट लॉस पर गए तो हमको परसेंटेज के रिवाइज करते हुए चलने के पीछे से उसके क्वेश्चंस लगाते हुए चलने हैं। आपको ऐसे करना है साथियों, जैसे आपने परसेंटेज का कॉन्सेप्ट पढ़ा टीचर से, फिर आप प्रॉफिट लॉस पे गए, तो जब आप प्रॉफिट लॉस का कोर्स आप कर रहे हो वीडियो से देखकर, तो आपको परसेंटेज के कॉन्सेप्ट को रिवाइज करना है, उसके क्वेश्चंस बुक से लगाते हुए चलने हैं। तो आपका परसेंटेज भी चल रहा है साथ साथ रिवीजन, और प्रॉफिट लॉस में आप आगे बढ़ रहे हैं। इसी तरीके से जब प्रॉफिट लॉस के बाद आप जब सीआई और एसआई पर पहुंचेंगे तो आपके प्रॉफिट लॉस के कॉन्सेप्ट पहले नोट्स से रिवाइज करना है, फिर बुक से क्वेश्चंस लगाने हैं, फिर सीआई एसआई आपको साथ में साथ पढ़ना, मतलब कि जिस तरीके से आप आगे बढ़ते चलेंगे उस तरीके से आपका रिवाइज होता चलेगा। साथ ही साथ दोस्तों बीच बीच में आपके परसेंटेज के भी दो, दो तीन क्वेश्चन से लेकर दस क्वेश्चन तक लगाने हैं। दोस्तों देखिए ये कहीं ना कहीं जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे ये काफ़ी बड़ा होता जाएगा। जैसे मान लीजिए आपने परसेंटेज के दस क्वेश्चन लगा लिए, प्रॉफिट लॉस के आप लगा ही रहे हो, सीआई आप आगे बढ़ रहे हो, लेकिन आप जैसे जैसे आगे बढ़ते जाओगे ये काफ़ी ज़्यादा लोड हमारे ऊपर डालने लगता है। तो दोस्तों आपको करना क्या है, आपको क्विजेस देने हैं, क्विजेस, मिक्स क्विजेस। जैसे आप मान लीजिए टेक्स्ट बुक पे आप जाते हैं, वहाँ पर आपको कोई कोर्स भी नहीं परचेस करना है, फ्री में क्विजेस चलते रहते हैं, तो आपको 10-10 15-15 क्वेश्चंस के क्विज पर डे लगाने हैं, जिसमें मिक्सअप क्वेश्चंस आपको परसेंटेज के अदर टॉपिक यानी जो आपने जो भी पढ़ रखा है उस तरीके से आप क्विज चूज कीजिए और उसके आप क्वेश्चन लगाते रहेंगे तो आपके कॉन्सेप्ट वो दिमाग में बने रहते हैं, तो हमको अलग से रिवाइज करने की जरूरत नहीं पड़ती। एक बार हम जब रिवाइज करके क्वेश्चन उसके लगा लेते हैं, फिर हम बराबर जब क्विज देते रहते हैं तो उसके कॉन्सेप्ट हमारे दिमाग में बने रहते हैं और हमारा रिवाइज भी होता रहता है। साथियों एक चीज़ और जो मैं बता दूं कि कोर्स तो हमको कंप्लीट करना ही है, साथ ही साथ उसको इतना स्मूथली करना है कि जो कॉन्सेप्ट हमारे दिमाग में प्रॉपर जाए। ये नहीं केवल कोर्स ही कंप्लीट करने में हम लगे हैं, कॉन्सेप्ट हम समझ ही नहीं आ रहे हैं, केवल वीडियो देख के सोल्यूशन नोट करते जा रहे हैं। दोस्तों देखिए नोट्स को हमको ऐसा बनाना चाहिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं नोट्स बनाना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि वो रिवीजन के टाइम पर बहुत ही काम करता है। आप जब एग्जाम देने जा रहे होते हैं तो वीडियो सोल्यूशन देखकर नहीं जाते हैं, नोट्स को ही देखकर आदमी जाता है। तो नोट्स सबसे पहले बनाने हैं। दूसरी बात शॉर्ट नोट्स बनाने हैं, जितने भी उसके फार्मूलाज होते हैं उसको अलग कॉपी में लिखा लिखना है, जितने इंपॉर्टेंट फार्मूलाज है Maths के या फिर किसी के भी इंग्लिश के रूल्स हो गए जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, उनको अलग नोट्स में लिखते चलना है। दोस्तों रिवीजन की अगर बात की जाए तो हम सभी बुक से क्वेश्चंस तो लगाते हैं, क्विज भी देते हैं, लेकिन इन सभी के पहले जो आपको सबसे पहले करना है वो आपके क्लास नोट्स हैं। आप जो टीचर से पढ़ रहे हो वो जो क्वेश्चंस क्लास में करा रहा है आप उसको नोट्स में नोट कीजिए अपने। उसके बाद किसी भी टॉपिक का बुक से क्वेश्चन लगाने से पहले अपने नोट्स के क्वेश्चंस को तब तक लगाइए जब तक वो क्वेश्चन आपके एकदम दिमाग में ना छप जाए, उसके कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में ना उतर जाए। दोस्तों मैं इसी तरीके से रिवाइज करता हूँ। मैं किसी भी बुक को, चाहे राकेश यादव सर के तिहत्तर सौ प्लस हुई, चाहे किरण हुई या कोई भी बुक हुआ, मैं उनको लगाने से पहले अपने जो नोट्स में मैंने जो क्वेश्चंस लिख रखे हैं उसको मैं पहले खूब बेहतरीन तरीके से लगा लेता हूँ, एक बार दो बार जितने भी बार हो उसका, क्योंकि नोट्स पे जब मेरी कमांड हो जाएगी तो बुक के क्वेश्चंस ऑटोमेटिक आ जाएंगे। और आप जान रहे हैं दोस्तों कोई भी बुक हुआ उन सभी में जो क्वेश्चंस दिए रहते हैं, चाहे गगन प्रताप सर से आप पढ़ते हो, चाहे आदित्य रंजन सर से पढ़ते हो, चाहे राकेश यादव सर से पढ़ते हो, चाहे अभिनय सर से पढ़ते हो, किसी से भी टीचर से आप पढ़ते हो, वो सभी हर टाइप के क्वेश्चंस कराते हैं जो बुक में दिए रहते हैं। तो अगर आप सबसे पहले नोट्स रिवाइज करके फिर अगर आप जाओगे बुक लगाने तो आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा। तो दोस्तों आपको सबसे पहले अपना नोट्स रिवाइज करना है, फिर आपको बुक के क्वेश्चंस लगाने हैं। अगर और पीछे का जो आपने पढ़ चुका है उसको रिवाइज करने के लिए अपने दिमाग को बनाए रखने के लिए क्विजेज आपको देने हैं दस दस पंद्रह पंद्रह क्वेश्चंस के मिक्सअप क्विजेस, तो इससे आपको पीछे का भूलेगा नहीं और लोड भी नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों इस तरीके से मैं रिवाइज करता हूँ, आप लोग किस तरीके से रिवीजन करते हो आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आप सभी फ्रेशर हैं और कोर्स कंप्लीट कर रहे हैं तो यार बहुत स्मूथली कोर्स कंप्लीट करो, रशली नहीं, बहुत तेजी से नहीं भागना है, क्योंकि अगर आप तेजी से भागोगे तो ऑटोमेटिक आप जो पढ़ रहे हो केवल आप नोट्स में ही उसको लिख रहे होगे, दिमाग में कुछ भी नहीं जाना है। तो आराम से कोर्स को कंप्लीट करना है अच्छे तरीके से और प्रैक्टिस दबा के करनी है, क्योंकि आप देख रहे हैं ssc का एग्जाम हो किसी भी एग्जाम में टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। क्वेश्चन तो सभी को आते हैं लेकिन टाइम नहीं मैनेज हो पाता, तो टाइम कैसे मैनेज होगा उसके सब, उसका सबसे बड़ा तरीका है कि आपका प्रैक्टिस अच्छी खासी होनी चाहिए। तो इसके लिए आप लोग खूब अच्छे से नोट्स बनाना है, प्रॉपर रिवाइजन करना है। तो दोस्तों आप लोग इस वीडियो के बारे में अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। कैसी लगी ये वीडियो, आप लोग कैसे रिवीजन करते हैं कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो फिर मिलता है नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।